फगवाडा में गत साएं एक विवाह समागम के दोरान दो पक्षों में हुई लडाई के दोरान गोलिया चलने से दो व्यक्ति घायल हो गए वहीं इस पूरे घटना करम की CCTV फूटेज भी सामने आई है जिसमें कार से उतरते समय एक व्यक्ति की वहाँ पर खड़े पांच लोगों के साथ किसी बात को लेकर लडाई हो गई इस संबंद में जानकरी देते हुए सिवल अस्पताल फगवाडा के डॉक्टर अरुन जेतली ने बताया कि गत साएं दो व्यक्तियों को दख्वी हालत में अस्पताल लाया गया जिनमें से बलविंदर सिंग नामक नौजवान के हाथ में चोट लगी थी जबकि उसके साथ बलवीर सिंग की पीट में गोली लगी हुई थी उन्होंने बताया कि दोनों घायलों को प्रात्मी कुक्चार देने के बाद बड़े अस्पताल में रेफर कर दिया गया है वही घटन की सूचना मिलते ही S.P. फगवाडा सरब जीत सिंग बहीया और D.S.P. परमजीत सिंग भारी पुलिस बर सहत अस्पताल में पहुँचे पत्रकारों से बाचीत करते हुए S.P. सरबजीत सिंग बाहिया ने बताया कि स्थानिया पैलेस में विवाह समागम में दो वक्षों के बीच लड़ाई के दुरान गोलिया चली जिस कारग दो नौजवान घायल हो गए है उनने कहा कि फिल्हाल मामले की जाच की जा रही है जाच के बाद बंती का अरवाई की जाएगी पगवारा से पंकर शर्मा की रिपोर्ट आज जड़ी होने साननों इन्फर्मेशन आएगी जाच की जाच कार देता है आएगा नवाई आठे पैलेस देवेच को ब्यास ही गा अले साननों बिल्कुल क्लियर नहीं होया और जलंदर तों ब्रात आई सी ते अपना लड़की वाड़े फगवाड़े तों से गे जड़े वी बदेश्तों आई होया पर अपना हले तक जड़ी मुडली जानकारी आएगा ने यह सारा कुछ किती है